यदि आप अष्टलक्ष्मी नवनिधि कुबेर को प्रसन्न करना चाहते हैं, लक्ष्मी को बढ़ाना चाहते हैं, तो ये दीपावली भाग्यशाली अवसर हो सकता है आपके लिए। जोधपुर के पंडित shrimali ji द्वारा निर्मित अष्टलक्ष्मी नवनिधि कुबेर कलश प्राप्त करके आप अष्टलक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त कर सकते हैं। इस कलश में आपको दीपावली पर स्थापित करने के लिए लक्ष्मी चरण पादुका, दक्षिणावर्त शंख जैसी दिव्य अनेक वस्तुएं मिलेंगी और दीपावली पूजन के लिए पारद लक्ष्मी कुबेर गणेश प्रतिमा, संपूर्ण महालक्ष्मी यंत्र जैसी दिव्य अनेक वस्तुएं मिलेंगी। और घर की महिलाओं के पूजन के लिए नाग केशर और पंच धातु की डिब्बी, रक्त गूंजा, गोमती चक्र जैसी दिव्य अनेक वस्तुएं मिलेंगी। और घर के मुखिया के लिए स्फटिक श्री यंत्र पेंडल और ब्रेसलेट भी मिलेंगे। ये कलश आप घर बैठे ही प्राप्त कर सकते हैं। आप हमारे इन नंबरों पर संपर्क करें 0291- 2621625।
नमस्कार, मैं हूं Kamal Shrimali. आपका स्वागत अभिनंदन हमारे इस चैनल और इस नए एपिसोड में। आज हम बात कर रहे हैं एक विशेष कवच की, जो कि हर व्यक्ति की जरूरत है जो आगे बढ़ना चाहता है, जीवन में सुख शांति चाहता है, जीवन में सुख शांति और संपत्ति चाहता है, अपना वंश की वृद्धि चाहता है, अपने संतान का सही समय पर विवाह चाहता है। ज्योतिष शास्त्र में बताया गया है कि अगर कुंडली में कालसर्प योग या पितृदोष बन रहा हो तो इसका एक कारण पितरों की असंतुष्टि हो सकती है। पितरों के अप्रसन्न या नाराज होने से जीवन में अचानक उन्नति प्रगति रुक सी जाती है। पितृदोषों को स्थूल रूप से छह भागों में वर्गीकृत, छह भागों में डिवाइड किया जा सकता है, जिसमें सबसे पहले गोत्र दोष, सेकंड कुलदेवी दोष, थर्ड शाकिनी डाकिनी दोष, फोर्थ प्रेत दोष, फिफ्थ क्षेत्रपाल दोष तथा सिक्स्थ वेताल दोष। पितृदोष के कारण आपका बनता हुआ काम भी बार बार अटक जाता है या किसी भी काम में आसानी से सफलता नहीं मिलती। पितृदोष के कारण आपके जीवन में बहुत सी समस्याएं दिखाई देती है, जिनमें से कुछ को हमने ढूंढ निकाला है। जो कुछ समस्याएं वो ज़्यादातर लोगों को आती है, उसमें से संतान नहीं होना अर्थात वंश नहीं चलना, धन की निरंतर हानि होते रहना अर्थात लॉस पर लॉस होता रहेगा, कोई भी काम में गेन नहीं हो पाएगा, घर में लगातार कोई न कोई कारण से लड़ाई झगड़े बने रहना जिसका कोई भी रीज़न नहीं है, जिसका कोई भी कारण नहीं है, अचानक से व्यर्थ में ही कोई छोटी सी बात का बतंगड़ बन जाता है और घर में हमेशा चीख पुकार और चिल्लपाव मची रहती है।
मानसिक बेचैनी या अशांति बने रहती है, अर्थात जिसको भी घर में देखे वो व्याकुल रहेगा, बेचैन रहेगा, कुछ न कुछ ऐसा रहेगा कि उस व्यक्ति को क्या चाहिए मालूम नहीं है और दूसरों को ऐसा लगता है जैसे वो व्यक्ति कोई मानसिक रोगी हो। घर में हमेशा नेगेटिविटी छाई रहती है, नकारात्मकता छाई रहती है। घर के सदस्यों का या तो उदासी बनी रहती है और या डिप्रेशन में बने रहते हैं, अर्थात डिप्रेशन में चले जाते हैं। घर का कोई न कोई सदस्य, एकाधे सदस्य आपको डिप्रेशन में मिलेगा ही मिलेगा। भूत प्रेत या बाधा जो भी होती है उसको ठीक करवाने की कोशिश करते हैं लेकिन वो हट नहीं पाती। घर में एक प्रकार से कमी, दरिद्रता या ये बोल सकते हैं अभाव बना रहता है। व्यक्ति ना चाहते हुए मुकदमों में उलझा रहता है, या तो खुद मुकदमा करता है या लोग उस पर मुकदमा करते रहते हैं और उसको परेशान करते रहते हैं। घर में निरंतर कोई न कोई व्यक्ति बीमार बने ही रहता है, चाहे कितना भी इलाज करा दिया है, बड़े से बड़े हॉस्पिटल में अच्छे से अच्छे डॉक्टर से इलाज करवा दीजिए, फिर भी उसकी बीमारी का इलाज नहीं होता। संतान का विवाह नहीं होता, विशेषकर कन्या का विवाह होने में बहुत ज़्यादा कठिनाइयाँ होती है, बहुत ज़्यादा एज हो जाती है, फिर भी उसके विवाह के योग दिखाई नहीं देते, बनते दिखाई नहीं देते। जिनके कुंडली में या जिनके जीवन में पितृदोष होता है उनको प्राय सपने में सांप दिखाई देते हैं और या फिर उनके आसपास कोई छाया, सफ़ेद कलर की छाया आसपास घूमती दिखाई देती है। उनको ऐसा महसूस करता है कि मैं यहाँ बैठा हूँ तो मेरे सामने से कोई कोई छाया को पास होता मैंने देखा है, या ऐसा महसूस हुआ है कि कोई अभी उठ करके गया है। यदि इनमें से एक भी कोई कारण आपको है या आपको महसूस होता है तो इसका कारण पितृदोष भी हो सकता है। अतः पितृदोष की शांति होनी ही चाहिए। शास्त्र कहते हैं कि पितरों के प्रसन्न रहने से ही सारे देवता भी प्रसन्न होते हैं और तभी मनुष्य के जप, पूजा, अनुष्ठान, मंत्र, साधना ये सब सफल होते हैं, इनका फल मिलता है, अन्यथा उन्हें भी लाभ नहीं मिलता। इसलिए पितरों को प्रसन्न रखने के उपाय हमेशा करने चाहिए, किए जाने चाहिए, ये जरूरी है। पितरों की शक्ति सूक्ष्म शरीर होने के कारण अत्यंत विशाल बन जाती है। वे शक्ति और सिद्धि के निश्चित स्वरूप बन जाते हैं। उत्तम होने के कारण स्वास्थ्य, आयु, गर्भ आदि कार्यों के नियंत्रक बन जाते हैं, कंट्रोलर बन जाते हैं। वे अपनी शक्ति से आने वाली घटनाओं को स्पष्ट स्पष्ट रूप से देख सकते हैं। यदि उनकी पूर्ण कृपा बनी रहती है तो वे अपनी संतानों को, अपने खानदान के लोगों को, अपने वंश को ऐसा मार्ग दिखा सकते हैं जिससे कम से कम बाधाएं हो, ऐसा कार्य करने को प्रवृत्त कर सकते हैं जिससे संपूर्ण उन्नति हो, व्यक्तित्व में व्यक्तित्व में तेज उत्पन्न कर सकते हैं, जीवन में रस, माधुरी और सौंदर्य घोल सकते हैं। उनके लिए कोई भी कार्य असंभव नहीं रहता। लेकिन आवश्यकता इस बात की है कि वे पूर्ण रूप से प्रसन्न हो और उनकी पूजा, साधना, ध्यान नियमित रूप से किए जाएं। जिस प्रकार देवताओं को प्रसन्न करके सर्वस्व प्राप्त किया जा सकता है, लेकिन पितरों को प्रसन्न किए बिना देवता भी हमें सब कुछ नहीं दे पाते, नहीं दे सकते।
पितरों की कृपा से ही हम सभी कुछ प्राप्त कर सकते हैं, सब कुछ पा सकते हैं। अन्यथा पितृदोष लगने के कारण जीवन अधूरा सा लगने लगता है और जीवन में कदम कदम पर कठिनाइयां, बाधाओं का सामना करना पड़ता है। पितृदोष के कुछ ज्योतिषीय कारण भी जन्म कुंडली में होते हैं जो हमें पितृदोष की ओर इशारा करते हैं, अर्थात पितृदोष बतलाते हैं। सूर्य जब राहु की युति में हो तो ग्रहण योग होता है। सूर्य का ग्रहण अर्थात आत्मा या पिता का ग्रहण हुआ। सूर्य राहु की युति पितृदोष का निर्माण करती है। सूर्य व चंद्र अलग अलग या दोनों ही राहु की युति में हो तो पितृदोष होता है। शनि सूर्य का पुत्र है, यह सूर्य का नैसर्गिक शत्रु भी है, अतः शनि की सूर्य पर दृष्टि भी पितृदोष उत्पन्न करती है। इसी पितृदोष से जातक आदि व्याधि उपाति अतः तीनों प्रकार की पीड़ाओं से कष्ट उठाता है। उसके प्रत्येक कार्य में अड़चन आती है। कोई भी कार्य सामान्य रूप से अतः नॉर्मल रूप से निर्विघ्न संपन्न नहीं होता। दूसरों की दृष्टि में जातक सुखी दिखाई पड़ता है, परंतु वही जातक खुद आंतरिक रूप से दुखी होता है, जीवन में कष्ट उठाता है। यदि आपको ऐसा महसूस हो रहा है कि आप पितृदोष से ग्रसित हैं या आपकी कुंडली में पितृदोष है, तो आपको यह पितृ शांति कवच धारण करना चाहिए और आप पितृदोष से होने वाले दुष्परिणामों से बचाव भी प्राप्त कर सकते हैं। आप भी पहने, अपनी संतान को भी पहनाएं। अब आपका प्रश्न होगा कि पितृ शांति कवच कैसे प्राप्त कर सकता हूं, तो इसके लिए सिंपल सा ही एक ठीक आपने उपाय करना है या आपने एक प्रोसीजर को फॉलो करना है। अपना नाम, अपने पिता का नाम, अपनी माता का नाम, गोत्र, कास्ट और एड्रेस हमें फ़ोन पर या ईमेल के थ्रू लिखवाना है। आप फ़ोन करेंगे तो वो आपसे जो जो डिटेल चाहेंगी, जो जो डिटेल चाहिए इस कवच निर्माण के लिए, वो सब आपको पूछ लेंगे और आपको कब कवच प्राप्त होगा, कौन से मुहूर्त में कवच बनेगा, क्योंकि जो कवच है वो तीन सौ पैंसठ दिन नहीं बनते हैं। जब जब विशेष मुहूर्त होंगे तब तब ही कवच का निर्माण होगा। आने वाले समय में जैसे कि गणेश चतुर्थी के जो महोत्सव के दस दिन है उसमें कवच का निर्माण होगा, श्राद्ध पक्ष में कवच का निर्माण नहीं होगा, उसके बाद नवरात्रि में कवच का निर्माण होगा, उसके पश्चात में धनतेरस, रूप चतुर्दशी, दीपावली, ये जो तीन दिन होंगे उसमें कवच का निर्माण होगा। जब जब कोई विशेष मुहूर्त होगा तब तब ही कवच का निर्माण हो सकता है, हर दिन कवच का निर्माण संभव नहीं है। जो विवाहित स्त्रियां हैं वो अपने लिए पितृ शांति कवच बनवाना चाहती है तो उनको अपना नाम, अपने पति का नाम, ससुराल का गोत्र, अपना एड्रेस या अपनी कास्ट, जो जो भी जानकारी चाहिए वो हमारे जोधपुर हेड ऑफिस पर फ़ोन करेंगे। वो सब जानकारी आपसे प्राप्त करके आपके लिए कवच का निर्माण करेंगे। सिर्फ आपके लिए ही वो कवच का निर्माण होगा और आपके ही काम आएगा और किसी को वो कवच काम नहीं आएगा। आप घर बैठे वह कवच प्राप्त कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपको एफर्ट करना पड़ेगा, सिर्फ और सिर्फ संपर्क करने का। वो आपको पूरा प्रोसीजर समझाएंगे और आपको सुरक्षित पैकिंग में आपके घर तक वो कवच का पहुंच सकता है, आपके कवच, आपको कवच की डिलीवरी कर सकते हैं। ऐसा हम समाधान करेंगे, ऐसा हम आपके लिए प्रयोजन करेंगे। आशा है आपके जीवन में प्रगति लाने के लिए यह जो एपिसोड है काम का होगा, आपको पसंद आएगा और आपके जीवन में राह प्रशस्त करेगा। हमारा यह प्रयास है आपके जीवन को और अच्छा करने के लिए, जीवन में सुख शांति संपन्नता आने के लिए और आप सदैव खुश रहें, प्रसन्न रहें, उसके लिए आपको भी बदले में हमारा ये एपिसोड देख करके यदि आपको अच्छा लगता है तो इसको लाइक करना है, इसको Share करना है, इस पर कमेंट करना है और आपको हमारा चैनल अच्छा लगता है चैनल अच्छा लगता है तो आपको हमारा चैनल सब्सक्राइब करना है, जिससे आप भी हमारे परिवार में शामिल हो और हम अपने परिवार को और ज़्यादा बड़ा बना पाएँ। हमेशा की तरह एक बात मैं अंत में कहना चाहता हूँ, स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें, अपना और अपने बच्चों का और घर के बुजुर्गों का बहुत बहुत ख्याल रखें। आप सभी को हमारा नमस्कार और आप सभी को उज्जवल भविष्य की शुभकामनाएं।
दर्शकों, ये कुंडली है और इसमें लिखे नंबर साधारण नहीं बल्कि ग्रहों का एक माया जाल है। इस माया जाल में आपका वर्तमान, भूतकाल और भविष्यकाल छिपा है और साथ में छिपा है आपके जीवन के सुख दुख का रहस्य। आपके जीवन में आई सभी समस्याओं के जिम्मेदार ये नौ ग्रह ही हैं। आपके दुखों और कष्टों का कारण और निवारण आपकी कुंडली में ही छिपा है। जरूरत है सिर्फ ऐसे विद्वान की जो इन नौ ग्रहों की भाषा को समझता हो। ऐसे विद्वानों की श्रेणी में विश्व तंत्र ज्योतिष के संपादक पंडित Kamal Shrimali ji का नाम प्रमुखता से लिया जाता है। यदि आप भी किसी समस्या से परेशान हैं और पंडित Kamal Shrimali ji से अपनी समस्या का कारण और निवारण जानना चाहते हैं तो हम बता रहे हैं आपको सीधा और सरल रास्ता। भारत के इन शहरों में आप पंडित जी से मिलकर अपनी समस्या का समाधान प्राप्त कर सकते हैं। और यदि आप भारत के किसी अन्य शहर में रहते हैं तो पंडित जी से मिलने का एक बहुत छोटा सा प्रोसीजर है। इस प्रोसीजर को जानने के लिए आप हमारे इन नंबरों पर संपर्क करें।